लेडिज कॉस्मेटिक स्टोर का काम घर से स्टार्ट होने वाला महलाओं के लिए एक बहुत ही अच्छा काम है और इस बिजनिस में बच्चत भी बहुत अच्छी खासी है महलाओं के ब्यूटी प्रोड़क्ट का मार्केट दिनो दिन बड़ा हो रहा है महलाओं के ब्यूटी प्रोड़क्ट को महलाओं बहुत अच्छे से समझ सकती है और अपने कस्टमर को बहुत आसनी से समझा सकती है होलसेल मार्केट से ब्यूटी प्रोड़क्ट को खरीद कर अपने कॉस्मेटिक स्टोर से बहुत आसनी से सेल किया सकता है और इस बिजनिस को करके बहुत अच्छी पचत लिया सकती है जैसे जैसे समाज में आदो निकता बढ़ रही है ब्यूटी पारलर की डिमांड भी लगाता बढ़ती जा रही है और अब तो आपको ब्यूटी पारलर्स मार्केट के अलाबा बहुत अच्छी पॉस कालोनिस में देखने को मिल जाएंगे अब यू ब्यूटी पारलर्स गलियों और मौलों में भी खुलने लगे है उसका सबसे बड़ा कारण है महलाएं अपने ब्यूटी के प्रत जादा सजग होती जा रही है तो ब्यूटी पारलर का कोर्स करने के बाद इस काम को बहुत अच्छी से अपने घर से स्टार्ट किया सकता है और ब्यूटी पारलर का काम करके बहुत अच्छी इंकम जनरेट किया सकती है जैसे जैसे समाज में आदर निक्ता बढ़ रही है महलाएं भी working position में आती ही आ रही है और उसके साथ-साथ भो अपने स्वास्त के प्रत भी साजग होती ही आ रही है तो ऐसे में yoga training classes का काम भी बहुत अच्छा काम हो सकता है जो आप अपने घर से कर सकते हैं और yoga training classes को देकर आप अपने लिए बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं yoga training classes का काम ऐसा भी है कि इसमें आप classes देने के साथ-साथ अपने वीडियो बनागर YouTube पर भी publish कर सकते हैं और वहां से भी बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं yoga training classes का काम करके आप खुद तो स्वस्त रहेंगे ही साथ में अपने आस-पास के जो पडोस की और महला हैं जिनको आप training दे रहे हैं वो भी स्वस्त रहेंगे आज के समय में गुटी की store का का काम भी एक बहुत अच्छा काम है इस काम को आप अपने घर में किसी भी एक रूम से बहुत आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं पसकते आपने इस काम की training ली हो और इस काम को करके trend के according जो भी garments चल रहे हैं उनकी stitching करके उनको नई fashion और नई look के according इसको बना कर आप बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं समाज में जैसे जैसे आदिनेक्ता बढ़ती जा रही है लोगों के पास समय की कम ही होती जा रही है पुर्सों के सासाथ मेलाएं भी बर्गिंग पोजिशन में आती जा रही है और कुछ लोग जब घर से बाहर रहकर jobs करते हैं ये study कर रहे हैं तो अगर आपको खाना मनाने का सौक है और आप पाक कला में पारंगत है तो आप टिफिन बिजनिस को करके अपने लिए एक बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं टिफिन सिस्टम के काम को आप अपने घर से ही start कर सकते हैं और एक या दो स्टाफ की मज़ से इस काम को आप बड़े लेबल पर भी लेके जा सकते हैं coaching classes का काम भी आज के समय में एक बहुत अच्छा काम है अगर आप bell educated woman है और आपको सौक है teaching का तो आप coaching classes दे का बहुत ही आसानी से अपने लिए income generate कर सकते हैं coaching classes देने के लिए आपको कुछ pamphlet शबवा कर अपने आसपास के एरिया में लगवाने होंगे उसके लावा आप social media के थुरूवी लोगों से contact करके coaching classes के लिए student बहुत आसानी से तला सकते हैं और coaching center का का काम आप अपने घर से ही करके अपने लिए एक बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं future के लिए नई opportunities खोल सकते हैं कोई भी शादी हो function हो या तिवार हो पापड की demand तो बने ही रहती है पापड मेकिंग का काम एक ऐसा काम है जिसको घर बैठे बहुत आसनी से किया जा सकता है पापड मेकिंग के काम को बैसे तो आप manual तरीके से घर पे भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप थोड़ा सा बड़े पैवाने पे काम बनना चाह रहे हैं तो आपको एक मेशीन की जरुवत पड़ेगी आप जो यह पापड मेकिंग मेशीन दे रहे हैं इसका प्राइज 18,880 रुपए है आप इस मेशीन को पर्चेस करके बहुत ही आसानी से अपने घर से पापड मेकिंग का काम बड़े पैवाने पर कर सकते हैं और अपने लोकल एरिया के साथ साथ आप ओनलाइन भी अपने तयार किये हुए पापड को बहुत ही आसानी से सेल कर सकते हैं और इस बिजनिस को करके आप एक सफल एंट्पनियोर्ट बन सकते हैं अगर आपके पास छट पर थोड़ी सी जगे एक्स्ट्रा है तो आप डाल बड़ी मेकिंग के काम को अपने घर से ही बहुत आसानी से सुरू कर सकते हैं और इस काम को करके आप अपने लिए बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर पाएंगे हम आपके यहां जो यह मशीन दिखा रहे हैं इसका प्राइज 8,900 रुपे है मशीन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दरसल यह मशीन एक हेवी ड्यूटी ग्राइंडर मशीन है जिसके तुरू आप भीगयोई डालों को पीश सकते हैं और उस फिशीवी डाल की बढ़ियां बनाकर आप अपने तयार बढ़ियों को अपने आस्पास के लोकल मार्केट में या फिर अगर आप चाएं तो ऑन-लाइन भी अपनी तयार बढ़ियोंको बहुत आसामी से से सेल कर सकते हैं और अपने लिए बहुत अच्छे इंकम जनरेट कर सकते हैं डालबड़ी मेकिंग से रिलेटेट फुल जानकारी लेनी के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं उस वीडियो का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है साड़ी बिजनिस के काम को घर से बहुत आसनी से स्टार्ट किया सकता है आप बल्क में साड़ी को पर्चेस करके अपने यहां डिटेल में उन्हें बहुत आसनी से सेल कर सकते हैं साड़ी जब bulk में purchase किया जाती है और उन्हें जब retail में sale किया जाता है तो उस price में काफी अंतर होता है तो आप भी इस opportunity भरे काम को बना कर अपने लिए बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं और घर बैठे ही इस काम को बहुत आसनी से start कर सकते हैं क्योंकि आपको पता रहता है ट्रेंड में क्या चल दा है और demand किस चीज की है आज के समय में जब महलाएं और पुरुस दोनों ही पर्कियों position में हैं ऐसी condition में आप play school का काम भी start कर सकते हैं play school खोलने के लिए आपको किसी भी संस्ता से registration कराने के जड़ुत होगी उसके बाद अपने घर को decorate करके बच्चों के according environment, उनके according print, उनके according toys को रखकर आप play school को भी खोल सकते हैं बच्चों का education बेनी के साथ-साथ आप अपने लिए भी बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं महदी सर्विस का काम भी आज के समय में बहुत अच्छी बचा दे कर जाने वाला काम है अगर आपको भी अच्छी महदी लगाने का सौक है तो आप इस काम को अपने घर से ही बहुत आसानी से start कर सकते हैं जैसे जैसे लोगों में आपकी fame पहुंचती जाएगी लोग आपके पास महदी लगवाने के लिए अपने आप आने लगेंगे और festival season के टाइम पर तो इस काम में जबर्दस्त बूम आ जाती है तो महदी लगाने के business को करके आप अपने लिए एक बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं गोल्ड की बहुत सारी jewelry हर किसी के लिए purchase कर पाना संबब नहीं है और गोल्ड की ज़्यादर jewelry बेन कर market जाना खत्रे से खाली भी नहीं है तो अब धीरे धीरे trend आ रहा है artificial jewelries का artificial jewelries की demand आज बहुत चरम पर है artificial jewelries के काम को आप चाहें तो अपने घर से बहुत आसानी से start कर सकते हैं इसका प्रिचार आप चाहें तो pamphlet के तो या social media के तो भी आसानी से कर सकते हैं artificial jewelries को आप थोग के artificial jewelry store से purchase कर सकते हैं और उसको डिटेल में बहुत आसानी से सेल कर सकते हैं और इस वेजिस को आप चाहें तो अपने घर से ही स्टार्ट करके अपने लिए बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर सकते हैं अगर आपको भी डांस का सौक है और आप छोटे बच्चों को या बड़े लोगों को डांस सिखाना चाहते हैं तो डांस क्लासिस का काम भी घर से करना बहुत फायदेमन्द काम हो सकता है आप अपनी होबी के साथ साथ दूसरे लोगों को भी डांस इखा कर अपने लिए पैसा भी जनरेट कर सकते हैं और आपकी होबी भी फुल्फिल होती रहेगी आज के समय में बुकेज की डिमांड जम कर रहती है तो आप अपने घर से ही बुके मेकिंग का बिजनिस करके बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर सकते हैं इस काम को करने के लिए आपको अपने घर का कोई भी आउटर एरिया देखना होगा उसके सासाथ आपको अपने असपास की सुसाइटी देखनी होगी कि वहाँ बुकेज की कितनी डिमांड है उसके अगॉर्डिंग आप अपना बुकेज स्टोर खोल कर वहाँ से आप बुकेज को बहुत असानी से सेल कर सकते हैं अब तो बुकेज नेचरल फ्लॉबर्स के सासाथ आटिफिसल फ्लॉबर्स से भी बनने लगे हैं इस कारण इनकी डिमांड और ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि इनकी लाइफ बढ़ जाती है और इस बुकेज को करके आप अपने लिए बहुत अच्छे इंकम जनरेट कर सकते हैं अगर आपको भी संगीत का सौक है या फिर आपको कोई इंस्ट्रुमेंट बजाना अच्छे से आता है तो आप अपने इस होवी को निखार कर बच्चों को या बड़ों को म्यूजिक क्लासिस देकर अपने इस होवी को पूरा करने के साथ साथ अपने लिए बहुत अच्छे इंकम जनरेट भी कर सकते हैं म्यूजिक क्लासिस के काम को आप चाहें तो अपने घर से ही बहुत आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं पेपर लिफावर मेकिंग के काम को भी आप अपने घर से बहुत आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं तरसल अब तक ही काम बड़े इंडिस्ट्रीज के लेवल पर होता रहा है लेकिन इस काम में जैसे जैसे हैंडिक्राफ्ट वाले आइटम एंट्री करना स्टार्ट हुए हैं तरह तरह के स्टाइलिस और डिजाइनिंग वाले पेपर बैक बनना स्टार्ट हुए हैं इस काम में घरेली महलाओं के लिए भी एक नई अपॉर्चिनिटी निकल कर आई है। आप उन डिजाइनिंग बाले और उन इस्टैलिस पेपर बैक्स को बना कर मार्केट में बहुत आसानी सेल कर सकते हैं। चाहें तो ऑनलाइन भी सेल करके अपने लिए बहुत अच्छी इं अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो फ्रोजाबास से बल्क में चूडियां पर्चेस कर सकते हैं। अगर आप बाहर रहते हैं तो किसी भी टीलर के थ्रू आप चूडियां को मंगा सकते हैं। और इस बिजनिस को करके बहुत अच्छा मुनाफ़ा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कुछ एक्स्टर पैसे कमाना चाहते हैं, तो आपको बैंगल पर डिजाइनिंग का काम भी सीख लेना चाहिए। आप बैंगल्स पर स्टैलिस डिजाइनिंग करके, अपने शॉप के सासा उन बैंगल्स को भी सेल कर सकते हैं, और इस्पेशल डिमांड की गई डिजाइनिंग के अकॉर्डिंग बैंगल्स कस्टमर को दे कर, आप अपने लिए एक बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर पाएंगे। अगर आपको भी केक और पेस्टीज बनाने का सौक है, तो आप केक और पेस्टीज बनाने के काम को अपने घर से ही बहुत आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं, और उनको सेल करके अपने लिए बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर सकते हैं। अगर आप चाहें, तो सुरूआत में चोटे पेमाने पर चोटे साइज के बनकेक बना कर भी स्टार्ट कर सकते हैं, और उसको अपने आसपास के डेली नीट सौक पर भी सप्लाई कर सकते हैं। उसके अलाबा आप अपने तैयार पेस्टीज और केक को अपने घर से ही सप्लाई करके बहुत अच्छी इंकम अपने लिए जनरेट कर सकते हैं स्क्रीन प्रिंटिंग का काम आज के समय में एक बहुत अच्छा काम बन कर हो रहा है Screen printing के काम को आप सीख कर Screen printing अपने घर से ही करके अपने लिए एक बहुत अच्छे इंकम जनरेट कर सकते हैं Screen printing का काम पेपर पर, लिफावों पर, इठाई के डिपों पर उसके अलाबा गार्मेट्स पर भी अभी चरम पर हो रहा है अगर आपको कहीं से order मिलते हैं तो अच्छी बात है अगर order कहीं से नहीं भी मिलते तो आप अपने तयार Screen printing से printed T-shirts को, caps को बहुत आसनी से online sale कर सकते हैं और अपने लिए एक बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर सकते हैं Handicraft और handmade painting की demand आजकर चरम पर है अगर आपको भी कुछ ऐसी hobby है, कुछ ऐसा सौक है कि आप कुछ handicrafts तयार करते हैं या आप भी कोई oil painting या fabric पर painting करना आपको पसंद है तो आप भी hobby के साथ ऐसे काम को थोड़े से बड़े प्यमान पर करके अपने लिए एक बहुत अच्छी इंगम जनरेट कर सकते हैं आप अपने तयार handicrafts आइटम को चाहें तो retail में supply कर सकते हैं या फिर आप अपने तयार handicrafts आइटम को online sale करके भी अपने लिए बहुत अच्छी budget खड़ी कर सकते हैं आप चाहें तो अपने घर से अगरवत्ती making का काम भी start कर सकते हैं अगरवत्ती making का काम अगर आप बिल्कुल manual तरीके से करते हैं उसमें थोड़ा सा समय extra लगता है लेकिन उसमें किसी machine में पैसा फसानी की ज़रूरत भी नहीं होती अगर आप चाहें तो food operated अगरवत्ती making machine भी ले सकते हैं ये 16,000 रुपे की machine है लेकिन इस machine के तुरू अगरवत्ती बनाने की speed बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है machine का link description box में available है आप वहाँ से particular site पर जाकर और ज़्यादा रिल पता कर सकते हैं अच्छे flavor की अच्छी खुस्दू की अगरवत्ती की demand हमेशा बनी रहती है और इस business को आप अपने घर से करके बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं आप अपनी तैयार अगरवत्ती इसको online या offline बहुत आसानी से sale कर सकते हैं जब से plastic बैन हुई है जूट बैक की demand लगातार बढ़ती आ रही है उसके अलावा अब तो fashion में भी जूट बैक स्टेंड में आ रहा है तो आप जूट बैक मेकिंग का काम भी अपने घर से करके अपने लिए बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं जूट बैक मेकिंग के लिए आपको जब पढ़ेगी एक heavy duty swing machine की यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं यह heavy duty swing machine है price इसका 16,800 रुपए है machine का link description box में available है आप वहाँ से particular side पर जादा machine का और ज़्यादा डिटेल पदा कर सकते हैं आप चाहें तो डिजाइनिंग में colorful, stylis, ूट बैक्स बनाकर online और offline दोनों तरीके से sale कर सकते हैं और बहुत अच्छी budget ले सकते हैं soft toy making का काम भी घर से शुरू आने वाले कामों में से एक हो सकता है soft toy making के काम को करके आप अपने लिए बहुत अच्छी income generate कर सकते हैं आप किसी अच्छे institute से soft toy making का काम सीखने के बाद अपने घर से soft toy making का काम कर सकते हैं soft toys की demand हमेशा से बनी रही है और बनी रहेगी आप अपने तयार soft toys को online और offline दोनों तरीके से sale कर सकते हैं और इस काम को करके आप बहुत अच्छी पचर ले सकते हैं